धन्यवाद धन्यवाद सभवपती महोदए शिवसना उद्धोबाला साहब ठाकरेप पक्षे के तरफ से मुझे मेरे विचार वेक्ता करने के लिए मोगा दिया इसके लिए मैं आपका धन्यवाद वेक्ता करता हूँ और साथ साथ में यह जो बील आया है दिल्ली के बारे में जो बील आया है उसको स्ट्रॉंगली अपोज कर रहा हूँ सभापती मोहद आये वैसा देखा जाए तो आधरनिया ग्रह मंत्री जी ने अपने विवेचन जो किया उसमें इस बील हम क्यों ला रहा है इसका स्पस्टता तो की है और उसी में इस बील के पीछे जो कपट निती है के अंदर सरकार की वो सामने आ चुकी है ग्रह मंत्री जी ने कहा है कि 2015 के पहले सब कुछ सब अच्छा चल रहा था लेकिन 2015 के बाद इस देली में जिस तरह के से मतदारों ने परिवर्तन निर्मान किया राज के अक्षेतर में और इस परिवर्तन से वहां मतदारों के इच्छा से जो लोगों ने सरकार स्तापित किया ऐसे आम आदमी के पार्टी के तरफ से जो एक कपट निती निर्मान हुई उसके लिए आज का बील का जन्मा हो चुका है अद्यक्षा सभापती महोदाए वह इसा देखा जाए तो दिल्ली ए लोकतंत्र की रक्षा करने वाला ए लोकशाई का मंदिर मंदिर में हम सब लोग बैठे है लेकिन दुर्भाग्या से यही लोकशाई के मंदिर में दिल्ली के माद्यम से लोकतंत्र की हत्या शुरू हत्या की शुरूआत इस बिल के माद्यम से हो रही है ऐसा डर मुझे लगता है कि एक दिल्ली में विधान सभा है लोगों के माद्यम से पार्षद विधायक चुने जाते हैं लोगों से माद्यम से मुख्यमंत्री उपमुख्यमंत् पिछले जो पर्षदों का चुनाव कर्पोरेशन का इस चुनाव में सारे के सारे दिल्ली में उनका जो रवया है दिल्ली वासियों का ओस प्रस्ट हो चुका काफी पर काफी प्रयासों के बाद में भी वहाँ भारत्य जन्ता पार्टी का शाशन्ना आने के जो एक दिल में उनकी जो ये थी बुरी भावना थी वो उनके आज तक उनको सता रही थी और देख रहे थे एक नएक दिन इसके बारे में हमें कुछ ना कुछ करना ही होगा दुर्बाग्य की बात है इसे सवापति मो देख माननिया सरवच्चन आयलायने आदेश देने के बावजूद भी उननीस मैं को आदेश दिया और दिल्ली में लोकतंतर से निर्मान वह राज करता हो जो है राजशाशन की जो प्रक्रिया है उन्हें पूरी तरगे से हक प्राप्त होना चाहिए एसा निर्देश माननि सरवच्चन आयलायने देने के बावजूद वही दिन में ऐसा और्डिनेंस निकाल कर लोकतंतर की हत्या करना और प्रशाश के अमल का अमल में लाना ये निंदनी अबाव है इसकी मैं तो निंदा करता हूँ लेकिन पूरे देश के लिए क्या बाबा साब अंबेड कर जी के कुरपा से या उस वक्त के हमारे पुरोजों के कुरपा से यह जो लोकतंतर की जो देन हमें मिली है ऐसे लोकतंतर का विसरजन यमुना नदी में करने की शुरात इस राज्य के मातेम से के अंदर सरकार्ट के मातेम से हो रहे क्या और सभापती मोदे में पूछना चाहता हू कि अगर दिलिक के आज के जो पराज्य करता है चाहे मुख्यमंत्री अर्विन जी केजिरवाल हो कई कन्यों जैसे ग्रामंत्री जी ने बताया कि उन्होंने करोड रुपया खर्चा करके जब बंगलो बनाया ऐसा उनके बयान में आया है कि एक की अगर एक कारण है तो आपके पास कई पिछलों कई दिनों से जेब में एडी का एक राक्षस आप लेकर घुम रहे पुरे देश में खास करके महाराष्टा हो या अन्य राज्जों में बंगलो आसामो ये एडी के जो है डाइरेक्टर उसका तो इससे महाँ आप करते आ रहे महाराष्टा के आज की सितिया इसी है कि चाहे शुसाना के गद्दार गट हो यार NCP के गद्दार गट लो उनके सार एक बहुत बहुत कई लोगों के उपर एडी का रेड हुई थी कई लोगों के उपर भ्रस्टाचार का आरोप था कल भ्रस्टाचार का आरोप करते दे और आज उनको लेकर मंत्री परिश्द में बैटते हैं जी यह तो वाशिंग मसें से भी ज्यादा लॉंड्री हो चुकी है यह लॉंड्री में डालना ब्रश्चाचार का अरोप करना लॉंड्री में डालना और मंत्री परिश्द में लाकर बैटना दुर्वाग्य की बात ऐसे सव अब यह जो एंडिये की जो मिटिंग हुई एंडिये के जो मिटिंग हुई उसमें आधरन्य प्रदार मंत्री जी के साथ बायात में दायात में भ्रस्थाचार का अरोब जिनके उपर उपर हुआ था ऐसे दोलग बैठे थे और जिनोंने भारते जनता पार्टी खड़ी की ऐस से आधरने गडकरी जी आधरने रञाटाल संग जी लंबे दूर बैठे थे तो यह शाशंग रष्थाचार को करने की लिए और इसे लिए अब डिली में लजी का हात्म बुरी दिली दे रहे ही एक मिनिट में सफ़ापति मूदे एक मिनिट में में दिल्ली में अब क्या प्रेयोफिशदीर्स आप करने के बाद भी कारपोरोशन में भौह मत अर्विन केद्रिवाल के पार्टी को प्राब्टव कर करके देने के बाद उन्हें standing committee chairman आप चुनने नहीं दिया कई दिनों तक, mayor चुनने के लिए नहीं दिया कई दिनों तक, एक अंसी राजनिती हो सकते हैं, अभी खुलाम खुला होगा, चलो LG के पास राज दे दो, और अपने के लिए जो चाहिए, वो करें, इसका इस बील के मात्यम से करने के बील का श्वासेना उद्व बाला साथ ठाकरे पार्टी करा विरोथ करें और करते रहेंगे. श्री एम आरिव जी. Thank you, thank you speaker sir. Sir, on behalf of CPAMI, I vehemently oppose the national capital, capital territory of Delhi Amendment Bill 2023. Sir, it...